नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 26 जुलाई 2022 को SSC MTS के दूसरे शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है, इसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो PDF फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी, वहां से आप इसके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप में से कोई आज तीसरी शिफ्ट में एग्जाम देता है तो वो अपने सारे प्रश्नों को इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर भेज सकते हैं। बदले में मैं आपको सारे शिफ्ट के जो PDF फाइल है वो एक साथ मर्ज करके दे दूंगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि smart cities and academia towards action and research, ये जो आपकी योजना है ये किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई है? तो आपको ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ पर आवास और शहरी मामलों का जो मंत्रालय है उसके द्वारा हमारे देश के जो 15 प्रीमियर आर्किटेक्चर और प्लानिंग इंस्टीट्यूट हैं उनके साथ में मिलकर के यहाँ पर सार नाम की योजना को लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया कि सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? आप सभी को पता होगा कि साहित्य के क्षेत्र में हमारे देश का सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार। 1965 में सबसे पहली बार जीएस कुरूप साहब को ये पुरस्कार दिया गया था। सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करते हैं तो हमारे कोंकणी भाषा के एक राइटर हैं जिनका नाम है दामोदर माउजो। क्या नाम है? दामोदर माउजो को दिया गया सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो आपके दिया गया है नीलमणि फूकन साहब को। और नीलमणि फूकन साहब की बात करें तो ये हमारे असमी भाषा के राइटर हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि रानी रुद्रमा देवी का जो संबंध है वो आपके कौन से राजवंश पे है? तो रानी रुद्रमा देवी के ऊपर एक मूवी भी है, अगर आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। और रानी रुद्रमा देवी की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारे काकतीय राजवंश के शासका थी। किसकी? काकतीय राजवंश की शासका थी। नाम इनका है रानी रुद्रमा देवी। अगला प्रश्न पूछा गया कि सोवना नारायण कौन से शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो सोवना नारायण की अगर हम लोग बात करते हैं ये हमारे कथक क्लासिकल डांस से संबंधित हैं। और कथक क्लासिकल डांस की बात करते हैं तो ये आपके उत्तर प्रदेश राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। इसके कुछ अन्य डांसर की बात करें तो हमारे बिरजू महाराज, इनके दुई चाचा लच्छू महाराज और शंभू महाराज, सितारा देवी, सोवना नारायण, शर्मिला शर्मा, राजेंद्र गंगानी, रोहिणी भाटे, ये सारे हमारे कथक डांस से संबंधित हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि मुअत्सु नाम का जो त्यौहार है ये कौन से भारतीय राज्य में मनाया जाता है? तो मुअत्सु नाम के त्यौहार की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारे नागालैंड राज्य का बहुत ही फेमस त्यौहार है, तो इसका उत्तर हो जाएगा नागालैंड। बाकी नागालैंड की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर कई सारे त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे कि हॉर्नबिल उत्सव हो गया, सेंकरनेई ये आपके पूछा गया है टीसीएस के द्वारा ही एमटीएस में। उसके बाद में सुखेनेई नाम है, ओलियोंग नाम है, नाकयुलेम आपका त्यौहार है, तोखू इमोंग नाम का त्यौहार है, तुलनी है, ये सारे हमारे नागालैंड राज्य में मनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि गुरु बिपिन सिंह का जो संबंध है वो हमारे कौन से क्लासिकल डांस से है? तो ध्यान रखिएगा, गुरु बिपिन सिंह की बात करते हैं तो ये हमारे मणिपुरी क्लासिकल डांस से संबंधित हैं। मणिपुरी क्लासिकल डांस की बात हो रही है तो चार नाम तो आपको जरूर ध्यान रखने हैं जो कि झवेरी बहनों के नाम से फेमस है। इनके नाम है दर्शना, रंजना, नयना और सुवर्णा। तो ये हमारी जो चार झवेरी बहनें हैं ये मणिपुरी डांस से संबंधित थीं। इसके अलावा निर्मला मेहता, सबिता मेहता, गुरु बिपिन सिंह, मैस नाम अमुबी सिंह, ये सारे मणिपुरी डांस से संबंधित हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि वेटिंग फॉर ए वीजा नाम की जो पुस्तक है ये किसकी आत्मकथा है? तो आप सभी को पता होगा ये हमारे भीमराव अंबेडकर जी की आत्मकथा है। अंबेडकर जी की बात करें तो इनके द्वारा कई सारी पुस्तकें लिखी गई हैं, जैसे कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट है, थॉट्स ऑन पाकिस्तान है, फिलॉसफी ऑफ हिंदुइज्म है। ये सारी जो पुस्तकें हैं वो आपके अंबेडकर जी के द्वारा लिखी गई हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि कार्य का एसआई मात्रक क्या है? तो आपको पता होना चाहिए कार्य का एसआई मात्रक होता है जूल। क्या होता है? जूल इसका एसआई मात्रक है। अच्छा, नीचे कमेंट में आप लोग मुझे ये बताइएगा कि और कौन सी हमारी राशियां हैं जिनका एसआई मात्रक होता है जूल। ये प्रश्न ऑलरेडी एमटीएस में पूछा जा चुका है, तो जूल इसका मात्रक होता है। बाकी अगर हम लोग सीजीएस में बात करते हैं तो सीजीएस में इसका अर्घ मात्रक होता है और एमकेएस में होता है न्यूटन मीटर। न्यूटन मीटर को ही हम लोग कहते हैं जूल। अगला प्रश्न पूछा गया कि सकल मूल्य वर्धित या जिसे आप लोग ग्रॉस वैल्यू एडेड कहते हैं, ये आपका क्या होता है? तो अगर हम लोग बात करते हैं जीवीए की, तो इसका सिंपल सा मतलब है कि किसी क्षेत्र, उद्योग, अर्थव्यवस्था या फिर जो व्यावसायिक क्षेत्र है उसमें उत्पादित माल और सेवाओं का मूल्य कितना है, उसी को हम लोग कहते हैं ग्रॉस वैल्यू एडेड। अगला प्रश्न पूछा गया कि गुलबर्ग का जो किला है ये किस राज्य में है? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था। गुलबर्ग के किले की बात करते हैं तो ये हमको कर्नाटक राज्य में मिलेगा। कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में आपके गुलबर्ग का किला स्थित है। इसका निर्माण चौदहवीं शताब्दी में बहमनी साम्राज्य के जो शासक हैं, जिनका नाम अलाउद्दीन हसन बहमन शाह था, उन्हीं के द्वारा करवाया गया था और ये किला आपको कर्नाटक राज्य में मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को क्या अलग करता है? तो आप सभी को पता होगा कि ये हमारा भारत है, यहाँ पर पश्चिमी घाट है, यहाँ पर पूर्वी घाट है और इसके बीच में आपको दक्कन का पठार देखने को मिलेगा। तो दक्कन का पठार पश्चिमी और पूर्वी घाट को अलग करता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2020 में भारत से अधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा था? तो आपको पता होना चाहिए कि बड़े देशों की जब हम लोग बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी हमारे पड़ोसी बांग्लादेश की है। किसकी है? हमारे पड़ोसी बांग्लादेश की है। यहाँ पर बावन सौ, अ, बारह सौ बावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। बाकी अगर हम लोग अपने देश के पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करते हैं तो वह तीन सौ बयासी व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर है। सबसे ज़्यादा आपके बिहार में है ग्यारह सौ छः और सबसे कम है अरुणाचल प्रदेश में केवल सत्रह। दुनिया में अगर हम लोग सबसे अधिक पॉपुलेशन डेंसिटी वाले कंट्री की बात करते हैं तो वो आपका है मोनाको। मोनाको में आपके छब्बीस हज़ार पाँच सौ तेईस व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं और दूसरे नंबर पर आता है मकाऊ। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय गोल्फ खिलाड़ी हैं? ऑप्शन में शायद आपको आदित्य अशोक का नाम दिया गया था और आपको पता होगा पिछले साल जो ओलंपिक हुआ था उसमें ये चौथे नंबर पर रही थी गोल्फ में। तो ये हमारे देश की फेमस गोल्फ खिलाड़ी हैं, बेंगलुरु से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा अनिर्बान लाहरी, जीव मिल्खा सिंह, दीक्षा नागर, ये सारे भी हमारे देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे जोड़ा गया था। स्वर्ण सिंह समिति ने इसको रिकमेंड किया था। ये जो प्रावधान है वो हमने सोवियत संघ से लिया हुआ है। और आपको ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान के पार्ट फोर ए के इक्यावन ए अनुच्छेद के अंतर्गत इसको शामिल किया गया था। मूल, जब पहली बार इसको शामिल किया गया था तो इनकी संख्या दस थी। उसके बाद में जब छियासीवां संविधान संशोधन होता है तो इसके जरिए एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ दिया जाता है। तो इस समय मौलिक कर्तव्यों की टोटल संख्या हो गई है ग्यारह। अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। दरअसल एक तरफ आपको राजा का नाम दिया गया था, दूसरी तरफ राजवंश का नाम दिया गया था और इसमें जो महापद्म नंद हैं इनको सुमेलित किया गया था मगध साम्राज्य से, तो ये बिल्कुल गलत है। महापद्म नंद की बात करते हैं तो ये आपके नंद वंश के पहले शासक थे और इन्हीं को हरा करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। फिर एक प्रश्न पूछा गया कि इनमें से कौन सा रबी के सीजन की फसल है, तो कई सारे ऑप्शन दिए गए थे। रबी का सीजन जो है वो जनरली हमारे यहाँ पर नवंबर के आसपास शुरू होता है और गेहूं हो गया, सरसों है, इसके अलावा जौ हो गया, आपका चना हो गया या फिर मटर हो गया, ये सारे जो फसलें हैं वो हमारे रबी के सीजन की फसल हैं।
एक प्रश्न आपका और पूछा गया था, वो था फंगस में प्रजनन से। तो आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे कवक होते हैं उनमें जो प्रजनन है वो स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा होता है, लेकिन एग्जैक्ट प्रश्न क्या पूछा गया था कुछ अलग तरीके से था, तो प्रश्न मुझे नहीं मिल पाया है। अगर आप में से किसी को पता है तो बताइएगा। एक प्रश्न आपके बैक्टीरिया से आया था, ये भी थोड़ा सा टिपिकल प्रश्न था, ये भी नहीं मिल पाया है। तो ये आपके दूसरी शिफ्ट के प्रश्न थे जो मुझे दो बच्चों के द्वारा प्राप्त हुए थे और उनको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।